नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ Judiciary. My name is Chand Kuba. दोस्तों, अक्सर हम देखते हैं कि पॉलिटिकल गेन्स के लिए इंसान धर्म का दुरुपयोग कर जाता है, खास करके वोट बैंक बटोरने के लिए इंसान पॉलिटिक्स में हमें देखने को मिलता है कि धर्म के नाम पे वोट बैंक बटोरा जाता है। लेकिन कई बार हमें यह भी देखने को मिलता है कि सेल्फ इंटरेस्ट पूरा करने के लिए इंसान धर्म का दुरुपयोग कर जाता है। खास करके हमें देखने को मिलता है कि जब एक व्यक्ति का पर्सनल लॉ उसे एक ही मैरिज अलाउ करता है, एक से अधिक मैरिज अलाउ नहीं करता है, तो ऐसे व्यक्ति अक्सर अपना धर्म छोड़कर इस्लाम का रास्ता चुनते हैं। उन्हें इस्लाम से कुछ लेना देना नहीं होता, उन्हें कुछ ऐसा इंटरेस्ट इस्लाम में नहीं होता, जस्ट because क्योंकि इस्लाम में एक से अधिक वाइफ्स अलाउड हैं, चार शादियां तक अलाउड हैं, तो ऐसे लोग अपना सेल्फिश इंटरेस्ट पूरा करने के लिए इस्लाम का दामन थामते हैं। इसमें समाज के कई सारे तबकों के लोग हमें देखने को मिलते हैं। पॉलिटिक्स के लोग भी इसमें ऐसा करते हुए पाए गए हैं, बड़े बड़े एक्टर्स भी हमें ऐसा करते हुए पाए गए हैं और आम जनता तो ऐसे करते हुए पाई ही जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि 1995 में ही ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट इस मुद्दे पर आ चुकी है, जिसमें इस सारे के सारे प्रकरण को इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया है। उसके बावजूद भी ये बात सच है कि ऐसी घटनाएं हमें देखने को मिलती रहती हैं। आज हम उसी इंपॉर्टेंट जजमेंट का जिक्र करेंगे, उसी इंपॉर्टेंट जजमेंट को डिस्कस करने वाले हैं अपने इस सेशन में। उस जजमेंट का नाम है Sarla Mudgal versus Union of India. 1995 की ये एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट है। So let's begin with this judgment. लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी स्टेट जुडिशियल एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज का बेनिफिट उठा सकते हैं। इन स्मार्ट कोर्सेज में आपको सभी Major और Minor laws दिए जा रहे हैं, साथ ही में आपकी स्टेट के पर्सनल लॉज भी आपको दिए जा रहे हैं। साथ ही में आपको Current Affairs जो है आपके, चाहे वो लीगल हो या फिर जनरल Current Affairs हो, वो भी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। इसके अलावा आप पाते हैं Prelims की Test Series और साथ ही में आपको मिलता है हर फ्राइडे एक Live Doubt सेशन, जहां पर आप अपने मेंटोर्स के साथ, अपने फैकल्टीज से बात कर सकते हैं, उनसे अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं, Subscribe कर सकते हैं हमारी ऐप या हमारी वेबसाइट पर जाकर। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस जजमेंट के बारे में। देखिए, जैसे कि मैंने आपको कहा कि एक लैंडमार्क जजमेंट था विमेन एम्पावरमेंट के लिए, खास करके आप इसे कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा कदम हमें देखने को मिलता है, जहां पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि अगर एक व्यक्ति दूसरे धर्म में चला भी जाता है तो उसकी पहली मैरिज अपने आप से डिसॉल्व नहीं हो जाती है और उसके पहली मैरिज का जो उसका पर्सनल लॉ था वो उस पर अभी भी लागू होगा। नाउ इसमें सबसे पहले पिटिशनर्स की बात करते हैं। देखिए, इसमें क्योंकि कई सारी पिटिशंस आई थी और सभी पिटिशंस को क्लब करके इसे एक ही मामले में निपटाया गया था। इसमें सबसे जो पहले पिटिशनर हमें देखने को मिलते हैं वो है श्रीमती Sarla Mudgal, जो कि प्रेसिडेंट थी एक ऑर्गेनाइजेशन की जिसका नाम था कल्याणी। कल्याणी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो विमेन वेलफेयर के लिए काम करती है। दूसरी इसमें पिटिशन देखने को मिलती है वो है मिसेस मीना माथुर। नाउ इनका केस क्या था?
इनकी शादी हुई थी 1978 में एक मिस्टर जितेंद्र कपूर जितेंद्र माथुर से, और इनकी शादी के 10 साल के अंतराल में, यानी कि शादी के बाद 10 साल का जब समय बीतता है तो उस 10 साल के दौरान इनके तीन बच्चे होते हैं। 1988 में इन व्यक्ति ने अपना धर्म बदला और किसी दूसरी औरत से इन्होंने शादी की और उन दूसरी औरत ने भी अपना धर्म बदला, हिंदू से ये दोनों जो है इस्लाम का रास्ता चुन लेते हैं। अब इन्होंने शादी की जिन महिला से 1988 में, उनका नाम था सुनीता नरूला, जिन्होंने इस्लाम कबूल करने के बाद अपना नाम फातिमा रखा। तो दूसरी पिटिशनर कौन हो गई? मिस मीना माथुर हो गई। तीसरी पिटिशन इंटरेस्टिंगली कौन है? तीसरी पिटिशनर है यहाँ पर सुनीता, जो कि फातिमा, जो कि अभी हमने यहाँ पर जिनका जिक्र किया, यानी कि वो महिला जिन्होंने यहाँ पर मीना माथुर को मजबूर किया पिटीशन दायर करने के लिए, अब तीसरी पिटिशनर वो खुद हो जाती हैं। क्यों हो जाती हैं, चलिए देखते हैं। दरअसल हुआ क्या कि मिस सुनीता यानी कि मिस फातिमा ने यह कहा कि क्योंकि उन्होंने जितेंद्र माथुर से शादी की थी, उनका एक बच्चा भी हुआ है, लेकिन जितेंद्र माथुर ने वो बच्चा हो जाने के बाद फिर से दोबारा हिंदू धर्म कबूल कर लिया, यानी कि वो दोबारा हिंदुइज्म में चले गए, अपनी वाइफ, पुरानी वाइफ के कहने पर हिंदुइज्म में चले गए। और हिंदुइज्म में क्योंकि एक ही मैरिज अलाउड है तो वो अपनी पुरानी वाइफ के साथ दोबारा रह रहे हैं और उन्होंने डिक्लेरेशन दे दी कि उन्हीं की उनकी एक ही वाइफ है और उन्होंने अब मिस सुनीता को कबूलने से मना कर दिया है। सो इस तरह से ये इंटरेस्टिंगली हमें देखने को मिलता है कि पहले सुनीता जो है वो कारण बनती है मिस मीना के पिटीशन दायर करने का, बाद में मिस सुनीता को ही यहाँ पर पिटीशन दायर करनी पड़ती है। खैर, ये तीन हमें यहाँ पे पिटिशनर्स देखने को मिलते हैं। इनके अलावा भी कई सारी एग्रीव्ड विमेन जो है इस केस में पिटिशनर बनती हैं। अब हुआ क्या था, आर्ग्यूमेंट ऑफ रिस्पोंडेंट क्या था? बेसिकली जो हस्बैंड थे या जो रिस्पोंडेंट्स थे उनकी तरफ से आर्ग्यूमेंट आया क्या? The respondent in all the above petitions assert that a common contention that having embraced Islam they can have four wives irrespective of the fact that first wife continues to be Hindu. तो उनका यही कहना था कि भाई क्योंकि अब वो इस्लाम में चले गए हैं तो इस्लाम का जो personal law, Islamic personal law जो है वो हम पे लागू होगा, जो कि हमें अलाउ करता है to have four wives. So इनका ये मेन कंटेंशन था। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने चार या तीन बड़े क्वेश्चंस यहाँ पे खड़े हुए। पहला क्वेश्चन जो था कि whether a Hindu husband married under Hindu law by embracing Islam can solemnize second marriage. एक ऐसा हिंदू हस्बैंड जो कि शादी भी किसके अंडर करता है, हिंदू लॉ के तहत ही कर रहा है, क्या वो इस्लाम में चले जाने के बाद इस्लामिक लॉ के हिसाब से अपने आप को कंडक्ट कर सकता है और सेकंड मैरिज सोलेमनाइज कर सकता है? और अगर सेकंड मैरिज वो सोलेमनाइज करने की कोशिश करता भी है तो whether such a marriage without having first marriage dissolved under the law would be valid marriage को the first wife who continues to be Hindu. तो क्या ये सेकंड मैरिज वैलिड रहेगी क्योंकि इसने फर्स्ट मैरिज को बिना डिसॉल्व किए सेकंड मैरिज को किया है, तो क्या ये बिना फर्स्ट मैरिज को डिसॉल्व किए सेकंड मैरिज वैलिड है? और तीसरा ये कि क्या ऐसा व्यक्ति जो कि सेकंड मैरिज कर रहा है दूसरे धर्म में जाकर, क्या वो 494 आईपीसी का दोषी पाया जाएगा, यानी कि बाइगमी का दोषी पाया जाएगा? तो ये तीन मुख्य क्वेश्चंस थे जिसका ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे जजमेंट में जवाब दिया। चलिए करते हैं इसकी पूरी तैयारी, क्या क्या उन्होंने कहा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। सबसे पहले सबसे हमें जानना होगा 494 आखिर क्या कहता है। सो आईपीसी 494 कहता है कि marrying again during the life of husband और वाइफ, कहता whoever having a husband और वाइफ लिविंग, सो ऐसा व्यक्ति जो कि अपने पुराने हस्बैंड और वाइफ जो कि लिविंग है, जिंदा है, उनके रहते हुए marriage in any case in which the such marriage is void by the reason of it taking place during the life of such husband or wife shall be punished with the imprisonment of either description for which may extend to up to seven years and shall also be liable to fine. So basically क्या कहा कि अगर कोई व्यक्ति दूसरी मैरिज कर रहा है जबकि उसका पहला हस्बैंड या वाइफ जो है वो जिंदा है, उनके जिंदा रहते हुए दूसरी मैरिज कर रहा है, तो ये मैरिज क्या होगी, ऑटोमेटिकली ये वॉइड होगी और इस मैरिज करने वाले व्यक्ति को क्या होगा, सात साल तक की सजा और फाइन का प्रावधान दिया गया है। इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं, जो दो मेन एक्सेप्शंस हैं वो क्या क्या हैं। सबसे पहली एक्सेप्शन ये है कि अगर कोर्ट ने ही पहली मैरिज को डिक्लेयर कर दिया वॉइड, उसके बाद आप सेकंड मैरिज कर रहे हो तो ये 494 नहीं लागू होगा, यानी कि सेकंड मैरिज वॉइड नहीं होगी, सात साल की सजा नहीं मिलेगी। दूसरी जो एक्सेप्शन है वो ये कि मान लीजिए एक महिला है या एक पुरुष है, उनका एक स्पाउस था जो कि सात साल के लिए गायब हो गया, किसी को बिना बताए गायब हो जाता है, जिंदगी से चला जाता है, ना ना ही इसका कोई सबूत मिलता है कि वो जिंदा है, और सेवन इयर्स के बाद ये एज्यूम कर लिया जाता है लॉ में ही कि भाई वो व्यक्ति अब मृत है, मतलब डेथ हो गई है उसकी। तो सेवन इयर्स के बाद अगर ऐसी कोई शादी होती है, क्योंकि पहली शादी जो हुई थी वो हस्बैंड या वो वाइफ सात साल के लिए गायब हो गया, अब ये मान लिया जाएगा कि डेथ हो चुकी है, तो इसमें पहली शादी को डिसॉल्व करवाने की, डाइवोर्स लेने की जरूरत खत्म हो गई है, तो अब सेकंड मैरिज अगर की जाती है तो उसे वॉइड डिक्लेयर नहीं किया जाएगा अंडर 494। तो ये यहाँ पर दो एक्सेप्शंस हमें देखने को मिलते हैं। नाउ इसके अलावा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 44 का भी यहाँ पे जिक्र किया, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 44 बात करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड की। मैं आपको बता दूं कि जब यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बात की जाती है, आर्टिकल 44 के बारे में बात की जाती है, एक directive principle of state policy है। मैं इसको पहले भी कई बार एक्सप्लेन कर चुका हूं, वो ये कि ये एक ऐसा डायरेक्टिव प्रिंसिपल है जो कि उस समय कॉन्स्टिट्यूशन जब बनाया गया था, इसे चाहते तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के निर्माता जो है वो फंडामेंटल राइट का दर्जा दे सकते थे, लेकिन नहीं दिया। रीजन बीइंग कि उस समय ये एज्यूम किया गया था कि सोसाइटी एक यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए रेडी नहीं है। कोई भी धर्म के लोग इस तरह से नहीं मानेंगे कि उन सब का जो पर्सनल लॉ है वो सब एक हो जाए, क्योंकि हर एक व्यक्ति यहाँ पर उस समय इस सिचुएशन में नहीं था। इनफैक्ट आज की भी यही सिचुएशन लगभग हमें देखने को मिलती है। But so uniform civil code के बारे में भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जिक्र किया। क्या कहता है आर्टिकल 44, चलिए देखते हैं। कहता है जी The state shall endeavour to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territory of India. Uniform civil code का क्या मतलब है, चलिए थोड़ा सा मैं इस पर भी बात कर लेता हूँ। देखिए, हम सब जानते हैं कि हम सब धर्मों के लोगों के पर्सनल लॉज हैं, चाहे वो हिंदूज हैं तो हिंदू मैरिज एक्ट के तहत उनकी शादी होती है और डाइवोर्स होता है। इसी तरह से अडॉप्शन का भी हिंदुओं का अलग है, मुस्लिम्स का अलग है, क्रिश्चियंस का अलग है। स्पेशल मैरिज एक्ट अलग आ जाता है जो कि कहता है कि मैं तीनों धर्मों के हिसाब से शादी नहीं करना चाहता, वो स्पेशल मैरिज एक्ट में चला जाता है। सो बेसिकली जो पर्सनल लॉज हैं जो कि हमारी मैरिज, हमारे मेंटेनेंस, हमारे अडॉप्शन आदि के सब्जेक्ट से डील करते हैं, ये पर्सनल लॉज सभी धर्मों में डिफरेंट डिफरेंट हमें पाए जाते हुए दिखाई देते हैं। नाउ कई सारे ऐसे मुल्क हैं जहां पर पर्सनल लॉज जो हैं वो सेम हो जाते हैं। भारत में भी एक ऐसा हम एक विजन लेकर चलते हैं कि हमारे जो पर्सनल लॉज हैं वो एक होने चाहिए ताकि आर्टिकल 14 के तहत हम रियल इक्वालिटी लेकर आ सकें, बिकॉज ये रियल इक्वालिटी के डॉक्ट्रिन के खिलाफ ही जाते हैं, आप ये मान के चलिए। नाउ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में इसका जिक्र किया था, तो वो हम देखेंगे आगे क्या क्या कहा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। चलिए क्या क्या जजमेंट में बातें कही गई, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा that marriage is the foundation of a civilized society. बहुत ही डीप बात है ये कि सिविलाइज्ड सोसाइटी की जब हम बात करते हैं, देखिए हम सब इवोल्यूशन की थ्योरीज पढ़कर आए हैं, हम कहते हैं कि स्टेट ऑफ नेचर हुआ करता था। स्टेट ऑफ नेचर में क्या होता था कि भाई there was no society at all, सब जंगल हुआ करता था, जंगल इन द सेंस की जंगल राज हुआ करता था, powerful more powerful less powerful के ऊपर जोर चलाता था, कोई सिक्योरिटी नहीं थी, कोई सिचुएशन ऐसी नहीं थी कि जहां पर कोई फैमिली का कंसेप्ट हो। तो सोसाइटी जब फैमिली का कंसेप्ट बनता है, जब मैरिज होनी शुरू होती है, जब यहाँ पर एक परिवार के लोग इकट्ठे होना शुरू होते हैं, हस्बैंड एंड वाइफ का कंसेप्ट आता है, तब सिविलाइज्ड सोसाइटी की नींव शुरू होती है। तो वही बात कही that foundation of civilized society जो है ना वो मैरिज है। और ये भी कहा that the relation once formed the law steps in and binds the party to the various obligations and liabilities thereunder. यानी कि जब एक बार मियां बीवी एक शादी के गठबंधन में बंध जाते हैं तो उसके बाद कानून या लॉ उनके ऊपर बाइंडिंग हो जाता है, लॉ स्टेप्स इन एंड कानून उनके ऊपर बाइंडिंग हो जाता है, राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस जो है वो कानून के हिसाब से उनके ऊपर बाइंडिंग हो जाती हैं। उसके बाद वो अपना पीछा कानून से आसानी से नहीं छुड़वा सकते। दूसरा इन्होंने कहा that marriage is an institution in the maintenance of which public at large is deeply interested. So again बात सोसाइटी की आ जाती है कि भाई सोसाइटी या पब्लिक एट लार्ज मैरिज के इंस्टीट्यूशन में डीपली इंटरेस्टेड है, क्योंकि हमारी मोरालिटी की जब हम बात करते हैं, पब्लिक एथिक्स की हम बात करते हैं, तो उसमें marriage is the only relationship where you know society sanctions या society allows sexual relationships between a male and a female. So marriage ही एक ऐसा रिलेशनशिप है जिसमें सेक्सुअली रिलेशनशिप को सोसाइटी uh, की तरफ से एक्सेप्टेंस मिली हुई है, सोसाइटी की तरफ से वैलिडिटी मिली हुई है और मैरिज में से जो भी बच्चे बॉर्न होते हैं उन्हें वैलिडिटी मिलती है कानून में। सो, सोसाइटी इसमें डीपली इंटरेस्टेड है ताकि morality of the society maintained रहे। It is the foundation of the family and in turn of the society without which no civilization can exist. So basically family में सबसे पहले कपल आता है, कपल के बाद उनके बच्चे होते हैं। तो इस तरह से आप देखते हैं इंडिविजुअल, फिर कपल बनता है, फिर फैमिली बनती है, फिर समाज बनता है, राइट। सो ये इन्होंने कहा कि ये यहाँ पर एक फैक्ट है। दूसरी बात यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने after talking about the nature of the marriage and sanctity of the marriage, honourable Supreme Court ने बात की यूनिफॉर्म सिविल कोड की। नाउ यूनिफॉर्म सिविल कोड में क्या क्या बातें कही, चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर कहा गया कि जब तक हम यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो गोल है वो नहीं अचीव कर लेते, for all the citizens of India, there is an open inducement to a Hindu husband who wants to enter into second marriage while the first marriage is subsisting to become a Muslim. So basically कहा गया कि ये एक इनविटेशन है, सब यहाँ पर इंड्यूसमेंट है। जब तक हम यूनिवर्सल सिविल कोड नहीं लेके आते, यूसीसी नहीं लेकर आते, तब तक एक हिंदू हस्बैंड के लिए एक इंड्यूसमेंट है कि वो अगर सेकंड मैरिज करना चाहता है तो उसे इस्लाम ज्वाइन कर लेना चाहिए। खैर ये यूसीसी की बात की। अब बात आती है हमारे मेन मुद्दे की। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि doctrine of indissolubility of marriage, indissolubility of marriage की जो डॉक्ट्रिन है वो क्या कहती है? वो कहती है कि भाई अगर एक मैरिज एक पर्सनल लॉ के तहत कंडक्ट हो गई तो दूसरे पर्सनल लॉ या दूसरे धर्म में चले जाने से दूसरा पर्सनल लॉ पहली मैरिज को डिसॉल्व नहीं कर देता ऑटोमेटिकली। मैं दोबारा बोल दूं कि भाई अगर एक व्यक्ति की या एक कपल की मैरिज पहले पर्सनल लॉ के हिसाब से कंडक्ट हो गई और फिर उनमें से कोई व्यक्ति दूसरे पर्सनल लॉ के हिसाब से दूसरी मैरिज करता है तो वो दूसरी मैरिज जो है पहली मैरिज को ऑटोमेटिकली डिसॉल्व नहीं कर देती है। वही इसमें कहा गया that the doctrine of indissolubility of marriage under the tradition traditional Hindu law did not recognize that the person conversion uh, would have effect of dissolving a Hindu marriage. Conversion to another religion by one or both the Hindu spouses, spouses did not dissolve the marriage. So ये यहाँ पर क्लियर किया गया जैसे कि मैंने आपको अभी बताया। दूसरी यहाँ पर बात जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कही गई कि अगर हम बात करें हिंदू मैरिज एक्ट के प्रोविजन की तो हम ये मानकर चलते हैं और उसके हिसाब से हम ये लेकर चलते हैं कि भाई उसमें मोनोगेमी ही अलाउड है, उसमें बाइगमी अलाउड नहीं है। A marriage performed under act can not be dissolved except on the grounds available under section 13। और अगर हमें पहली मैरिज को डिसॉल्व भी करना है तो वो कब डिसॉल्व की जा सकती है? 13 में दिए गए ग्राउंड्स पे।
इनफैक्ट मान लीजिए 13 में ये भी एक ग्राउंड है कि अगर एक स्पाउस ने अपना धर्म चेंज कर लिया तो यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ फॉल्ट आ जाती है। दूसरी स्पाउस के पास ये हक है कि भाई पहले स्पाउस ने अपना धर्म चेंज करके इस्लाम कर लिया तो दूसरी जो एग्रीव्ड स्पाउस है वो जा सकती है कि माय लॉर्ड मेरे हस्बैंड ने या मेरी वाइफ ने दूसरा धर्म कबूल कर लिया है, हिंदू हिंदुइज्म उन्होंने छोड़ दिया है, तो मैं एग्रीव्ड हूं, मुझे डाइवोर्स चाहिए। लेकिन यहां पर यह नहीं हो सकता कि भाई आप ही अपना धर्म चेंज करो और आप ही यहां पर उस चीज का बेनिफिट लो, एग्रीव्ड पर्सन यहां पर वहां पर एग्रीव्ड ही रहे। तो ये यहां पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई आर्टिकल 13 में दिए गए ग्राउंड्स के बेसिस पर डिसॉल्व हो सकती है, और वो भी सामने जो एग्रीव्ड पर्सन है उसकी पिटीशन पे डिसॉल्व होनी है, वो तो हम सब जानते ही हैं। Now the second marriage of a Hindu husband after embracing Islam is in violation of justice, equity and good conscience. A Hindu husband after embracing Islam can not solemnize the second marriage without dissolving the first marriage. So basically अगर आप इस्लाम कबूल भी कर लो तब भी जब तक आपने अपनी फर्स्ट मैरिज को डिसॉल्व नहीं किया है आप सेकंड मैरिज को सोलेमनाइज नहीं कर सकते, और यहां पर 494 ऑटोमेटिकली पिक्चर में आ जाएगा। Therefore, the second marriage of a Hindu husband after conversion to Islam without having first marriage dissolved would be invalid. और जैसे कि मैंने आपको कहा कि फोर जो 494 है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर पिक्चर में आ जाएगा। यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली आ, कुछ केसेस का भी रेफरेंस लिया जिसमें से हमें देखने को मिलता है reference of Ramkumari case of 1891, साथ ही में नंदी जैनब वर्सेस क्राउन का के यहाँ पर जो है रेफरेंस लिया गया, उसमें भी यही बात कही गई थी और कहा कि a marriage could be dissolved only by the decree of court. The court observed that as per Hindu law that existed before 1950, the marriage uh, subsist even one person if even if one person converts, uh, converts to Islam. So ये भी बात यहाँ पर कह दी कि भाई केवल और केवल डिक्री ऑफ कोर्ट से ही मैरिज डिसॉल्व होगी, ऑटोमेटिकली मैरिज डिसॉल्व नहीं होती है। और वो डिक्री ऑफ कोर्ट जो है according to section 13 of Hindu marriage act हम पास करेंगे तभी डिसॉल्व होगी, यानी कि कोर्ट पास करेगा तभी डिसॉल्व होगी, ऑटोमेटिकली ये काम नहीं होता है। जब आप दूसरे धर्म में चले जाओ तब भी ऑटोमेटिकली ये काम नहीं होता है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि अगर कोई व्यक्ति दूसरे धर्म में जाकर दूसरी मैरिज कर भी ले तो वो 494 के तहत वॉइड होगी और उसके ऊपर सात साल की जो सजा का प्रावधान है वो लागू होगा, ऐसा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में कहा। चलिए, सो ये था जी हमारा जो मेन आज का Sarla Mudgal का जो केस है वो मैंने आज आपके साथ डिस्कस किया। आई होप कि आपको इसमें चीज़ें समझ आई होंगी। अगले सेक्शन में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.